कन्नौज जिले में डबल मर्डर से सनसनी फैल गई है। मामला सदर कोतवाली के हौदापुरवा गांव का है। यहां सिरफिरे युवक ने अपनी पत्नी और सास की बेरहमी से हत्या कर दी। इतना ही नहीं, हत्या के बाद खून से लथपथ शरीर को 25 फीट ऊंचाई से नीचे फेंक दिया और फिल्मी स्टाइल में कोतवाली जाकर अपने गुनाह को कबूल कर लिया। डबल मर्डर की इस वारदात से इलाके में सनसनी के साथ पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया। वहीं शुरुआती पूछताछ में आरोपी ने हत्या के पीछे घरेलू कलह बताया है।
ये पवन उर्फ मुरारी, उम्र 27 वर्ष, निवासी हौदापुरवा कन्नौज। ये थाने पर आकर के इसने सूचना दी कि कल इसका इसकी पत्नी के साथ विवाद हुआ था और इसकी पत्नी कल शाम को मैके शिवराजपुर थाना कानपुर नगर चली गई थी बच्चों को लेकर के, और रात में इसकी सास और इनकी पत्नी दोनों वापस आए हैं रात में साढ़े ग्यारह बजे, और तब से इनका झगड़ा होना शुरू हो गया। और इसका कहना है कि रात में हंसिया से विवाद के बाद इसने हंसिया चलाया अपनी सास पे और फिर उसको बचाने के लिए पत्नी आई तो उस पर भी चलाया, और दुमंजिला मकान है तो उसकी छत में जिस पे कोई रेलिंग नहीं है वहाँ से उसने झगड़े के दौरान धक्का दे दिया, जिससे कि वो नीचे गिर गए और उनकी मृत्यु हो गई है। इस सूचना पर पुलिस वहाँ तत्काल पहुँची है और हमारी फोरेंसिक टीम वगैरह और वरिष्ठ अधिकारी, मैं भी घटनास्थल पर गया। छत पे खून के छींटे पड़े हुए थे, तो <clears throat> उसके बाद जो हमारी रात की मोबाइल थी उसने शव को तत्काल अस्पताल भिजवाया, परिजनों को सूचना दी गई।
आपको बता दें, आरोपी पवन उर्फ मुरारी की शादी 2014 को माला गांव की निवासी 24 साल की सविता के साथ हुई थी। शादी के बाद कुछ दिन तो सब कुछ ठीक चलता रहा, लेकिन कुछ ही दिन बाद दोनों के बीच झगड़े शुरू हो गए। आरोपित युवक घरेलू कलह की वजह अपनी सास कलावती को मानता था। दो दिनों पहले ही उसकी सास यहाँ आई थी। उसके बाद से उसके और पत्नी के बीच में विवाद शुरू हो गए। घटना वाले दिन भी घर में तीनों के बीच विवाद हुआ था। गुस्से से आग बबूला हुए पवन ने पत्नी और सास की धारदार हथियार से हमला कर उन्हें घायल कर दिया और फिर घायल हालत में घर की 25 फीट ऊंची छत से नीचे फेंक दिया, जिसके चलते दोनों की मौत हो गई। फिलहाल पुलिस ने दोनों के शव का पंचनामा भरकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मुकदमा लिखकर आगे की जांच चल रही है। Punjab Kesari टीवी के लिए कन्नौज से नित्या मिश्रा की रिपोर्ट।